जमीन पे बैठी बहुत अच्छी लग रही है तू। आदत डाल ले, क्योंकि तेरी कुर्सी तो गई।
दोस्तों, पहले तो सिर्फ और सिर्फ एक्टर और एक्ट्रेस के जन्मदिन पर trailer वगैरह और teaser वगैरह रिलीज़ किया जाता था, लेकिन अब तो फिल्म के डायरेक्टर के बर्थडे पर भी फिल्म के trailer और teaser रिलीज़ किए जाते हैं। जी हाँ, हम आपको बता दें कि gangubai kathiawadi फिल्म का जो teaser है वो इसलिए आउट हो चुका है क्योंकि आज Sanjay Leela Bhansali का बर्थडे है और Sanjay Leela Bhansali ही gangubai फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं। आपको बता दें दोस्तों कि इसी फिल्म के teaser के रिलीज़ के साथ ही साथ फिल्म की ऑफिशियल रिलीज़ डेट भी आ चुकी है। आपको बता दें कि ये gangubai फिल्म जो है आप लोगों को 30 जुलाई 2021 के मौके पर देखने को मिलेगी। दोस्तों, आपको बता दें कि ये फिल्म काफ़ी लंबे समय से चर्चाओं में थी क्योंकि gangubai जो है वो एक नेता के तौर पे बाद में उभर के सामने आई थी। दोस्तों, आपको बताते चले कि gangubai की कहानी बहुत ही अल्टीमेट है और जिस तरीके से teaser में आलिया भट्ट ने उस किरदार को जिया है वो काबिल तारीफ़ है। आपको बता दें कि gangubai पे काफ़ी ज़्यादा अत्याचार भी हुआ था जब वो जवान थी, तो उस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा उन पे जब अत्याचार वगैरह हुआ तो वो वहाँ की लीडर उभर कर सामने आई। यही सारी चीज़ें आपको फिल्म में देखने को मिलेगी। दोस्तों, साथ ही साथ आपको बता दें कि Sanjay Leela Bhansali इस फिल्म को काफ़ी लंबे समय से सोच रहे थे डायरेक्ट करने के लिए और फिल्म पर रिलीज़ करने के लिए पर्दे पर, लेकिन आपको बता दें दोस्तों कि gangubai फिल्म के मेकर्स पे केस भी रजिस्टर किया गया था, लेकिन ये केस कोर्ट तक नहीं पहुंचा, वरना इस फिल्म को काफ़ी ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ता। वहीं अगर बात करें इस फिल्म के प्रोड्यूसर की तो Sanjay Leela Bhansali और जयंती लाल गड़ा इस फिल्म को प्रोड्यूस कर रहे हैं। आपको बता दें कि ये एक हिंदी लैंग्वेज की बायोलॉजिकल क्राइम फिल्म है जो कि पूरा का पूरा फिल्म जो है एक बुक पे भी आधारित है जिसका नाम है Hussain Zaidi book of mafia queens of Mumbai. इस टाइप का जो बुक लिखा गया है उस पे आधारित है और इस बुक में भी पूरा gangubai का जो किरदार है वो दर्शाया गया है। आपको बता दें कि ये बहुत ही खतरनाक फिल्म होने वाली है और इसका trailer भी आप लोगों को जल्दी देखने को मिलेगा। जैसे ही कोई नई अपडेट आती है हम आपको सबसे पहले बताएंगे। तब तक सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को और आपको teaser कैसा लगा कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।